नमस्कार बिहारी नूज में आपका स्वागत है मेरे तनसेन भारती अज हम बात करेंगे प्रदेश में बजरपात को लेकर प्रदेश में बजरपात से हो रही मौतों से कैसे बचा जा सके सरकार ने इसको लेकर एक योजना बनाई है हम इस पूरे वीडियो में जानने की कुशिस करेंगे कि सरकार की इस योजना से आम लोगों को कितना फाइदा होगा बिहार में मौसमी सीजन के बीच में बजरपात से अब तक 61 लोगों की जान चली गई है सीए मनितियस कुमार ने ठंका से बचने के लिए सभी सरकारी इमारतों पर तरित चालक लगाने का फैसला लिया है साथे साथ बिहार राज आबदा परबंधन प्राधिकरन की और से जागरुकता अभियान चलाया जाएगा जिसके जरिये ग्रामिन इलाकें के लोगों को अकासी बिजली से बचने के लिए जागरुक किया जाएगा साथे साथ बजरपात की सुचना तुरंत लोगों के पास पहुंचेगी बिहार के सभी सहरी और ग्रामिन इलाकों के सरकारी भवनों पर जल्द से जल्द तरित चालक लगेंगे। प्रेरीत करने को भी कहा गया है। इलाधिकारी अपने अपने जीलों में विशेश रूप से निगरानी रखे और अभ्यान चलाकर एहतियात के तौर पर लोगों को सचेत करने की बात जो है। होने कही है। प्रेवारों को उपलब्ध कराए। चलाया जा रहा है जगरुकता अभ्यान के कारण बजरपास से होने बाले मौतों की घटनाओं में कमी देखी गई है। इस साल अब तक भागलपूर में बजरपास से सबसे अधिक 13 लोगों की जान जान गई है। बर्ष 2020 में बजरपास से 469 लोगों की जान चली गई। वहीं 2021 में 280 लोगों को बजरपास से जान गई है। इस बर्ष में अब तक 61 लोगों की बजरपास से जान गई है। खासकर कर बजरपास को लेकर जो बातें कहीं जा रही है। उसमें साफ्त आप से आपदा परबंदन विभाग ने पहले ही यानि कि मौनसून के जैसे ही सुरुवात हुई। उस दोरान से ही आप दापरबंदन विभाग लगातार या अबडेट जारी करता रहा है। इसमें वो कहता रहा है कि अगर आसमान में काले घने बादर हो और बिजरी चमक रही हो इस दोरान धनका गिरने के संभाबना बनती हो तो ऐसे में आप खुले मैदान में ना रहें। उचे पेड़े के नीचे खास करके ना रुके या फिर बारिस से छिपने की कोशिस ना करें। इस दोरान आप बिजली के खंभों के आसपास ना रहें। साफ तोर पे कहा गया है अबड़ा परबंदन विभाग की तरब से कि आप पके मकान में जाएं। जहां जाने के बाद आपकी जान बच सकती है। थनके से आपकी जान सकती है। इस दोरान थनके से बचाब को लगकर भी लगतार अब्दापरबंदन विभाग ने कई अपडेट साज़ा किया हैं। आप खोले में हैं और एक समूह के साथ हैं तो आप जमीन पे नीचे लेड़ जाए बैठने की कोशिस करें खाड़ा ना रहें क्योंकि बजरपाद जो है उच्छे अस्थानों पर ज्यादा देखने को मिलती है हाना कि बिहार सरकार ने जो है अब बजरपाद से बचने को लेकर खास करके अपडेट को लेकर जो उन्होंने तड़ी चाला कि संयंत्र जो है सरकारी भवनों में लगाने की बात कही है और नीजी लोगों को भी कहा है कि आप जागरुक हों ताकि आप भी अपने घरों के उपर जो है तड़ी चाला के लगवाएं जिससे की लोगों की जान बस सके बिहार और बिहार से जुड़ी और बेसे इंग खबरों के लिए बने रहें बिहारी नियुज के साथ मुशे द जिए जाजए तनने बात